सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Sachin Morya जैसा thumbnail कैसे क्रिएट कर सकते हो अपने मोबाइल फ़ोन से। जी हां दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक वॉच करना। इस वीडियो में आप बहुत आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से Sachin Morya जैसा thumbnail क्रिएट कर पाओगे ईजीली। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, अगर आप मुझसे अपना thumbnail क्रिएट कराना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हो। वहाँ पे आपको थोड़ा सा चार्ज देना होगा, मैं आपके लिए thumbnail क्रिएट कर दूंगा। तो आप मुझे Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हो। Instagram का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे आपको यूजर नेम शो हो जाएगा, तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हो, आगे भी ऐसे वीडियो देखना पसंद करते हो तो चैनल को subscribe जरूर कर लेना। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए आज के इस वीडियो को अपन शुरू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक और आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। सो दोस्तों, इस वीडियो में thumbnail बनाने से पहले सबसे पहले आप लोग यहाँ पे Sachin Morya का लेटेस्ट thumbnail देख सकते हो। आज के इस वीडियो में हम इसी तरीके का thumbnail डिजाइन करने वाले हैं। साथ ही साथ आपको बता दूं, इस वीडियो में thumbnail क्रिएट करने के लिए जो भी इमेज मैं यूज करूंगा उन सभी का लिंक या फिर फाइल आपको मेरे Telegram चैनल पे मिल जाएगा। तो आपने अगर Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे आप क्लिक करके मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ सभी फाइल्स को डाउनलोड कर सकते हो। तो यार ज्वाइन कर लेना। चलिए आज के इस वीडियो को अपन शुरू करते हैं और आपको दिखाता हूं किस तरीके से आपको thumbnail को क्रिएट करना है। सो यहाँ पे मैं आपके सामने मोबाइल स्क्रीन को ऑन कर लेता हूं और आप लोग जो भी चीज़ें हैं सारी यहाँ पे लाइव देख पाओगे। सो अभी आप लोग यहाँ पे देख पाओगे मैंने अपने Pixellab application को ओपन कर लिया है। यहाँ पे सबसे पहले आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, उसके बाद इमेज साइज पे आपको आना है, then यहाँ पे कस्टम पर क्लिक करके YouTube thumbnail को आपको सिलेक्ट करना है और ओके कर लेना है। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको ये जो टेक्स्ट मिल रहा है इसको आपको डिलीट कर लेना है। आप डिलीट करने के बाद यहाँ पे thumbnail को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको प्लस पर क्लिक करना है, then उसके बाद आपको फ्रॉम गैलरी पे आना है और यहाँ पे आपको Sachin Morya का एक जो thumbnail है उसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले लेना है। जैसे यहाँ पे मेरे पास एक thumbnail है तो इसको यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ। अभी यहाँ पे thumbnail आ चुका है, तो हम कुछ इस तरीके का thumbnail इस वीडियो में डिजाइन करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले आपको बैकग्राउंड को क्रिएट करना है, तो उसके लिए नीचे आपको फोर्थ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको कलर पे आना है, यहाँ पे आपको ग्रेडियंट पर क्लिक रखना है, then यहाँ पे प्लस पर आपको क्लिक करना है। प्लस पर क्लिक करने के बाद इस वाले शेप को यहाँ पे आपको चूज करना है, then इसको आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे सेट कर लेना है। अब इसके बाद यहाँ पे आपको सिंपली कलर पर क्लिक करना है, then यहाँ पे आपको कलर पिकर पे आना है और यहाँ पे आपको thumbnail को सिलेक्ट करना है। Then यहाँ पे thumbnail में ये जो रेड कलर है इसको आपको चूज करना है, then simply done करना है। यहाँ पे आपको ओके करना है। अब एक कलर आपका यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आपको दूसरे साइड को सिलेक्ट करना है, then यहाँ पे आपको अगेन कलर पे आना है और यहाँ पे आपको कलर पिकर पर क्लिक करना है। Then आपको thumbnail को सिलेक्ट करना है और दूसरे साइड वाले कलर को आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। सो यहाँ पे ब्लैक कलर को मैंने ऐड कर लिया। अब ओके करेंगे तो आपका जो यहाँ पे बैकग्राउंड है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा। आप इसको और अच्छे तरीके से यहाँ पे सेट कर सकते हो। आप सिंपली आपको ओके करना है। जैसे ही आप ओके करोगे तो आप देख पाओगे कुछ इस तरीके का बैकग्राउंड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करना है, then from gallery पे आपको आना है और यहाँ पे मैंने एक इमेज को डाउनलोड किया है उसको आपको यहाँ पे ऐड करना है। इस वाले इमेज को ऐड करना है। सभी इमेज का लिंक आपको मेरे Telegram चैनल पे मिल जाएगा, तो ज्वाइन कर लेना, वहां से आप इजीली डाउनलोड कर पाओगे। Telegram का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो यहाँ पे आपको इस वाले इमेज को ऐड करना है। अब इसको सिंपली यहाँ पे आपको बड़ा करना है, कुछ इस तरीके से आपको बड़ा करना है। Then यहाँ पे आपको नीचे थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, उसके बाद स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पे आपको इरेज कलर पर क्लिक करना है और सिंपली इसको इनेबल कर लेना है। जैसे ही आप इनेबल करोगे तो यहाँ पे इसका जो बैकग्राउंड है वो इरेज हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको थोड़ा और अच्छे से इसको यहाँ पे कस्टमाइज कर लेना है। Then उसके बाद आपको सिंपली डन करना है। डन करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, कलर पे आपको क्लिक करना है। कलर पे क्लिक करने के बाद सिंपली इसको इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद यहाँ पे ये रेड कलर में हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे डन कर लेना है। डन करने के बाद यहाँ पे आपको इसको अपने हिसाब से सेट कर लेना है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे आपको थोड़ा और अच्छे तरीके से इसको बैकग्राउंड से मैच करना है तो आपको अगेन कलर पे आना है, then यहाँ पे आपको प्लस पे आना है। अब यहाँ पे सिंपली आपको कलर पिकर पे आना है, then यहाँ पे आपको अपने बैकग्राउंड को सिलेक्ट करके और इस वाले कलर को यहाँ पे चूज कर लेना है। आप सिंपली ओके करना है तो यहाँ पे सही से मैच हो जाएगा। अब सिंपली आपको डन करना है। डन करने के बाद अगेन से आपको ये जो इमेज है इसको आपको यहाँ पे कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद अगेन आपको कलर पे आना है। कलर पे आने के बाद यहाँ पे आपको इसको येलो कलर देना है, तो यहाँ पे मैं येलो कलर को सिलेक्ट करूँगा। इस वाले कलर को आपको सिलेक्ट करना है। Then यहाँ पे आपका कलर आ जाएगा। आप इसको थोड़ा सा अलग पोजीशन में सेट कर लेना कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो यहाँ पे मैंने इसको सेट कर लिया। अब सिंपली यहाँ पे अपन इसको लॉक करेंगे, तो यहाँ से आपको लॉक कर लेना है। लॉक करने के बाद यहाँ पे ये जो इमेज है इसको आपको फ्रंट में लेके आना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपका जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पे रेडी हो जाएगा। आप चाहो तो इसे अपने हिसाब से और भी कस्टमाइज कर सकते हो। सो यहाँ पे बैकग्राउंड आपका रेडी हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ पे बात आती है टेक्स्ट वगैरह को आपको कैसे ऐड करना है और यहाँ पे और लोगों को और चीज़ों को आपको कैसे ऐड करना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आपको अपना एक इमेज ऐड करना है।
उसके लिए यहाँ पे आपको प्लस पे आना है, फ्रॉम गैलरी पे आना है और यहाँ पे अपना एक इमेज पीएनजी ऐड कर लेना है। जैसे यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे इमेज हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, तो मैं किसी एक इमेज को यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, मैं इस वाले इमेज को यहाँ पे ऐड करूँगा, जैसे कि आप देख सकते हो। इसको सिंपली यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ, थोड़ा सा बड़ा करूँगा और इसको यहाँ पे लाके सेट कर लूँगा। यहाँ पे लाके मैं इसको सेट कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से। Then simply आपको इसको यहाँ पे लॉक कर लेना है। अब यहाँ पे इमेज को सेट कर लिया। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, टेक्स्ट वगैरह को ऐड करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे टेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। अब सिंपली इसको एडिट करना है। एडिट करने के लिए यहाँ पे आपको इसको कट करना है और सिंपली अपने टेक्स्ट को यहाँ पे इंटर करना है। जैसे यहाँ पे मैं कर लेता हूँ यूट्यूब वीडियो के, तो इसको यहाँ पे मैंने टाइप कर लिया। अब सिंपली यहाँ पे अपन ओके करेंगे तो अपना जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा। अब इसके बाद सिंपली आपको नीचे ए वाले फॉन्ट पर क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और सिंपली फॉन्ट पे आना है। फॉन्ट पे आने के बाद माई फॉन्ट्स पे आपको आना है। Then यहाँ पे आपको ए वाला फॉन्ट मिलेगा तो इसको आपको सिलेक्ट करना है। अब सिंपली यहाँ पे आपको ओके करना है तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे कि जो आपका फॉन्ट है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। सो इसको सिंपली यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। इसको सिंपली यहाँ पे लाके मैं सेट कर लूँगा कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। अब इसके बाद आपको सिंपली इस वाले टेक्स्ट को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद इसको आपको सिंपली यहाँ पे एडिट करना है और आपको अपने अगले टेक्स्ट को यहाँ पे क्रिएट करना है। जैसे यहाँ पे मैं क्रिएट कर लेता हूँ कमेंट्स, ठीक है। यहाँ पे कमेंट्स को मैंने क्रिएट किया, ओके करेंगे। अब यहाँ पे अपना फॉन्ट आ चुका है। इसका कलर यहाँ पे आपको चेंज कर देना है। सिंपली येलो कलर को आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है इस तरीके से। अब यहाँ पे आपको इसको बड़ा कर लेना है कुछ इस तरीके से। बड़ा करने के बाद इसको आपको सिंपली यहाँ पे सेट कर लेना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सेट करने के बाद अगेन से आपको इसको कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद आपको एडिट करना है। अब यहाँ पे आपको इसको सिंपली एडिट कर लेना है। यहाँ पे मैं टाइप करूँगा कैसे ऑफ करें, ठीक है। यहाँ पे मैं कर लेता हूँ कैसे ऑफ करें। इसको यहाँ पे मैंने टाइप कर लिया, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। कुछ इस तरीके से आपको इसको यहाँ पे टाइप कर लेना है, जैसे यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। इसको यहाँ पे मैंने टाइप कर लिया। अब सिंपली ओके करेंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो अपना जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा। अब सिंपली इसको यहाँ पे छोटा करना है कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। छोटा करने के बाद इसको यहाँ पे लाके आपको सेट करना है। यहाँ पे आपको इसको सेट करना है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे मैं कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से आपको सेट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपका जो इमेज है उसको आपको यहाँ पे थोड़ा सा साइड में कर देना है। यहाँ पे मैं कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से आपको कर देना है। अब यहाँ पे करने के बाद आपको लॉक कर देना है।
अब यहाँ पे आपको अगेन से इसी वाले टेक्स्ट को यहाँ पे कॉपी करना है कुछ इस तरीके से। Then अगले टेक्स्ट को यहाँ पे ऐड कर देना है। जैसे यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ वन क्लिक, ठीक है, यहाँ पे ऐड कर लेते हैं वन क्लिक। इसको ऐड किया, then simply okay करेंगे। अब यहाँ पे अपना टेक्स्ट आ चुका है, तो इसको यहाँ पे कलर को अपन चेंज करेंगे और वाइट कलर को ऐड करेंगे कुछ इस तरीके से। इसको थोड़ा सा और छोटा करेंगे, then इसको यहाँ पे लाके सही से पोजीशन की हेल्प से सेट कर देंगे। यहाँ पे मैं सेट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से आपको सेट कर लेना है। यहाँ पे मैंने सेट कर लिया। अब ऐड करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, प्लस पे क्लिक करना है, then draw पे आपको आना है और यहाँ पे आपको जूम कर लेना है। कुछ इस तरीके से आपको जूम करना है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। जूम करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से यहाँ पे जो लाइनिंग है वो यहाँ पे बना हुआ है। तो आपको भी सिंपली इसी तरीके से यहाँ पे लाइन को क्रिएट करना है। तो उसके लिए यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली येलो कलर को आपको अगेन से यहाँ पे चूज़ करना है। Then यहाँ पे पेन साइज को यहाँ पे वन पे रखना है। Then यहाँ पे आपको इसको ऑफ कर लेना है जूम को। Then उसके बाद इसको यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको ड्रॉ कर देना है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको ड्रॉ कर देना है। सो यहाँ पे मैंने इसको कर लिया। अब सिंपली यहाँ पे डन करेंगे। डन करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा ये हो चुका है। अब सिंपली यहाँ पे जूम आउट करेंगे। जूम आउट करने के बाद सिंपली यहाँ पे आपको लेयर पे आना है और इसको यहाँ पे लॉक कर देना है। बाकी की चीज़ों को भी आपको यहाँ पे लॉक कर देना है, जिससे अपनी पोजीशन से मूव ना करें। यहाँ पे लॉक करने के बाद अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको YouTube के लोगों को ऐड करना है। तो सिंपली प्लस पे आना है, फ्रॉम गैलरी पे आपको आना है। अब यहाँ पे मेरे पास YouTube का लोगो है तो उसको यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ। सो यहाँ पे ये रहा लोगो, इसको यहाँ पे अपन ऐड करेंगे। Then simply यहाँ पे अपन डन करेंगे। अब इसको यहाँ पे थोड़ा सा छोटा करेंगे। छोटा करने के बाद इसको यहाँ पे रोटेट करेंगे कुछ इस तरीके से। रोटेट करने के बाद इसको यहाँ पे लाके आपको सेट कर लेना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको इसको यहाँ पे सेट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको देख लेना है कि और कहाँ पे चीज़ ऐड है, उसको आपको ऐड करना है। तो यहाँ पे इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद इसको यहाँ पे लाके यहाँ पे भी आपको सेट करना है कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको लाना है। Then इसको आपको सही से सेट कर लेना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे मैं कर लेता हूँ, जैसे कि आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको इसको यहाँ पे लाके थोड़ा सा छोटा करना है और पोजीशन की हेल्प से आपको इसको सही तरीके से सेट कर लेना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अगेन आपको कॉपी करना है और यहाँ पे लाना है, थोड़ा सा और छोटा करना है। Then इसको यहाँ पे लाके आपको सेट कर लेना है कुछ इस तरीके से। सो अभी यहाँ पे मैंने YouTube के लोगों को भी ऐड कर लिया। अब यहाँ पे इनको आपको लॉक कर देना है कुछ इस तरीके से। अभी आप लोग यहाँ पे देख पाओगे कि यहाँ पे जो टेक्स्ट वगैरह है उसको अपन ने यहाँ पे एडिट कर लिया है। आप सिंपली यहाँ पे आपको कुछ स्क्रीनशॉट को ऐड करना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली प्लस पे आपको आना है, then यहाँ पे आपको फ्रॉम गैलरी पे आना है और जो भी स्क्रीनशॉट आप यहाँ पे लगाना चाहो उसको ऐड करना है। जैसे यहाँ पे मेरे पास कुछ स्क्रीनशॉट हैं तो उसको यहाँ पे मैं ऐड करूँगा। सबसे पहले इस वाले स्क्रीनशॉट को ऐड करूँगा, then यहाँ पे अपना स्क्रीनशॉट आ जाएगा। अब सिंपली आपको डन करना है। डन करने के बाद यहाँ पे इसको थोड़ा सा बड़ा करना है। बड़ा करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको इसको कस्टमाइज कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको बड़ा करने के बाद इसको यहाँ पे आपको सेंटर में लाना है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको प्लस पर क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको शेप्स पर आना है। शेप्स पर आने के बाद इसी के साइज का आपको एक शेप क्रिएट करना है। कुछ इस तरीके से आपको इसके साइज का एक शेप यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। Then यहाँ पे आपको रेडियस को बढ़ाना है और यहाँ पे आपको इसको 15 पर कर देना है कुछ इस तरीके से। Then यहाँ पे आपको डन करना है। यहाँ पे ये जो स्क्रीनशॉट है इसको आपको डिलीट करना है। Then shape को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टेक्सचर पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नो टेक्सचर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको अगेन से स्क्रीनशॉट को यहाँ पे पिक करना है, then simply done करना है। तो आपका जो स्क्रीनशॉट है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा। अब इसको यहाँ पे लाके आपको सेट कर लेना है कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब इसके बाद अगेन से आपको इसको यहाँ पे कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, इसको यहाँ पे एडिट कर सकते हो। टेक्सचर पर आपको क्लिक करना है, फिर से यहाँ पे आपको टेक्सचर सिलेक्टेड पर क्लिक करना है और अपने दूसरे स्क्रीनशॉट को यहाँ पे ऐड करना है और यहाँ पे डन करना है। अब सिंपली इसको भी आपको उसी पोजीशन पे लाके यहाँ पे सेट कर लेना है कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अभी यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट को यहाँ पे सेट कर लिया। तो इस तरीके से आपको सेट कर लेना है, जैसे कि आप देख सकते हो। अब यहाँ पे आपको सेट कर लेना है। सेट करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली फिर से प्लस पर क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पे आपको आना है। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक और पीएनजी डाउनलोड किया है तो उसको यहाँ पे मैं ऐड करूँगा। ये वाला पीएनजी है, इसको यहाँ पे अपन क्रॉप करेंगे, then यहाँ पे ऐड करेंगे और इसको यहाँ पे मैं थोड़ा सा छोटा करूँगा, then इसको यहाँ पे लाके मैं सेट कर दूंगा कुछ इस तरीके से। सो अभी आप लोग यहाँ पे देख पाओगे कि यहाँ पे मैंने इन चीज़ों को ऐड कर लिया है और यहाँ पे लगभग जो अपना thumbnail है वो उसी तरीके से यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, एरो वगैरह को ऐड करना है तो प्लस पे आपको क्लिक करना है, फिर से आपको फ्रॉम गैलरी पे आना है। Then यहाँ पे आपके पास बहुत सारे एरो होंगे या आप इन्हें गूगल से डाउनलोड कर सकते हो, तो आपको यहाँ पे इनको डाउनलोड कर लेना है या आपको मेरे Telegram चैनल पे मिल जाएंगे तो वहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। तो मेरे पास एरो है उसको यहाँ पे ऐड करूँगा, तो इस वाले एरो को ऐड करूँगा, then simply यहाँ पे ओके करेंगे कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे सबसे पहले तो इसको यहाँ पे मैं रोटेट कर लेता हूँ। Then यहाँ पे आपको क्या करना है, इसका बैकग्राउंड यहाँ पे इरेज करना है कुछ इस तरीके से। Then यहाँ पे आपको सिंपली कलर पे आना है और इसको रेड कलर देना है। Then यहाँ पे आपको इसको रोटेट कर लेना है और यहाँ पे साइज को छोटा कर लेना है।
Then इसको यहाँ पे लाके आपको सेट करना है। अब अगेन से आपको इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद इसको आपको यहाँ पे लाना है और थोड़ा सा साइज को छोटा बड़ा करके यहाँ पे सेट कर लेना है कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पे मैंने इसको ऐड कर लिया। अब सिंपली लेयर पे आके इनको आपको लॉक कर लेना है कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे आप लोग देख पाओगे कि यहाँ पे अपना जो ओवरऑल thumbnail है वो यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे ये जो thumbnail आपको मिल रहा है इसको आपको सिंपली डिलीट कर देना है और आपका जो thumbnail है वो एकदम यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब सिंपली आपको सेव पर क्लिक करना है, सेव एज इमेज पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे कस्टम पर क्लिक करके अल्ट्रा क्वालिटी आपको सिलेक्ट करना है और सिंपली सेव टू गैलरी पर क्लिक करना है। तो आपका जो thumbnail है वो फुल एचडी में आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से आप Sachin Morya जैसा thumbnail क्रिएट कर सकते हो। मैं होप करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, आगे भी ऐसे वीडियो देखना पसंद करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी इस thumbnail में मैंने जो भी इमेज यूज करी है उन सभी का लिंक या फिर फाइल आपको मेरे Telegram चैनल पे मिल जाएगा। अगर आप इसी तरीके के thumbnail मुझसे डिजाइन कराना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो यार आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।